Hello students, last time हम लोग पढ़े थे Differentiation और पिछले वीडियो में हम लोगों ने Exercise 3.1 खत्म कर लिया था। So in this video we are going to start Differentiation का Exercise 3.2। इस वीडियो में we will be starting with Exercise 3.2 और इस वीडियो में पर्टिकुलरली हम लोग सिर्फ 3.2 का क्वेश्चन नंबर 1 सॉल्व करेंगे। In this video we are going to only cover the question number 1 of this exercise. Now question number 1 करने से पहले हम लोगों को कुछ बातें हैं जो क्वेश्चन नंबर 1 के रिगार्डिंग अपने को समझ लेनी चाहिए ताकि हम लोग क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कर पाएँ। सो, अगर हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 को रीड करेंगे तो क्वेश्चन नंबर 1 में लिखा क्या है, यहाँ पे ऐसा लिख के दिया find the rate of change of demand X, यहाँ पे लिखा है। अच्छा, यहाँ पे कमोडिटी को अगर मैं छोड़ तो with respect to its price Y, इस स्टेटमेंट को जरा ध्यान रखना, find the rate of change of demand X with respect to its price, जिसको क्या माना है वाई। ध्यान से सुनना, क्या लिखा था, rate of change of demand, और डिमांड को क्या कंसीडर किया था X, with respect to its price, with respect to its price, with respect to its price, और प्राइस को क्या कंसीडर किया वाई। अब मुझे एक चीज़ बताओ, मैंने तुम लोगों को जो फर्स्ट वीडियो पढ़ाया था याद है, एकदम फर्स्ट बेसिक ऑफ Differentiation, अगर वो वीडियो तुम लोगों ने नहीं देखा तो पहले इस वीडियो को देखो ताकि तुम लोगों को ये चीज़ ज़्यादा समझ में आ जाए, अच्छे से समझ में आए। क्या बोला था, रेट ऑफ चेंज। मैंने बोला था रेट ऑफ चेंज कैसे फाइंड करते हैं, Differentiation का यूज़ करके। किसका यूज़ करके, Differentiation का यूज़ करके we find the rate of change. अच्छा, उसके बाद किसका रेट ऑफ चेंज फाइंड करना, डिमांड का। जिसका रेट ऑफ चेंज फाइंड करना ना उसको ऊपर लिखा जाता है, और विथ रिस्पेक्ट वाला जो पार्ट होता है वेरिएबल उसको किधर लिखा जाता है, नीचे। तो वाई को किधर लिखेंगे, नीचे। मिला जुला कर उस पूरे क्वेश्चन में लिख के दिया है find the rate of change of demand with respect to price, उसका मतलब है find d x upon d y. Question क्या दे रखा है, find d x upon d y. मैं वहाँ पे तुमको बाजू में लिख देता हूँ, इस पूरे क्वेश्चन का मतलब सिर्फ इतना है, फाइंड, देखो पूरे क्वेश्चन में सिर्फ इतना दिया हुआ है, फाइंड डी एक्स अपॉन में डी वाई। ना इस क्वेश्चन में अलग क्या है, मतलब अभी तक हम लोग जो क्वेश्चन कर रहे थे 3.1 उसमें क्या अलग था, इसमें क्या अलग है। देखो 3.1 में ना हम लोग d y upon d x find करते थे, क्या फाइंड करते थे, d y upon d x, और यहाँ पर ठीक है उसका उल्टा कर दिया, d x upon d y find करने बोला है। तो क्या d x upon d y को फाइंड करने का कोई अलग तरीका है, क्योंकि देखो उल्टा है, वो उल्टा है, तो क्या कुछ उल्टा काम करेंगे, नहीं। हम लोग क्या करेंगे मालूम है, एग्जैक्टली जैसे हम लोग 3.1 सॉल्व करते थे वैसे ही हम लोग क्या करेंगे 3.2 को भी सॉल्व करेंगे। मतलब हम लोग पहले वही differentiating with respect to x करेंगे, फिर जो भी सॉल्व करते थे पिछले वाले एक्सरसाइज में वैसे सॉल्व करेंगे। बस एक बार आंसर जब आ गया तो आंसर क्या आएगा, आंसर में तो अपने को d y upon d x मिलेगा।
अगर सेम मेथड फॉलो करेंगे जो 3.1 में किया था तो अपने को आंसर में भी तो सेम ही मिलेगा ना, यानी dy upon D x मिलेगा। हम लोग इस dy upon D x को कन्वर्ट कर देंगे किसमें, dx upon dy में। किसमें कन्वर्ट करेंगे, dx upon dy में। और कैसे कन्वर्ट करेंगे उसके लिए अपने पास है एक रूल। उसके लिए अपने पास क्या है, एक रूल। बस यही रूल अपने को पढ़ना है। क्या रूल है, इनवर्स रूल। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, inverse rule. Now what is inverse rule? Inverse rule ऐसा बोलता है कि अगर तुमको dx upon dy find करना है तो उसके लिए अपने पास एक फॉर्मूला है, क्या, one upon dy upon d x. क्या फॉर्मूला है, वन के अपॉन में dy upon D x. इसका मतलब क्या, dy upon D x की वैल्यू निकालो, इस फॉर्मूले में डालो तो तुम्हें dx upon dy भी क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। सिंपली जैसे 3.1 में सॉल्व करते थे वैसे सॉल्व करेंगे तो अपने को क्या मिलेगा, वहाँ पे अपने को मिल जाएगा dy upon D x. और ये dy upon D x की वैल्यू इस फॉर्मूले में हम लोग क्या करेंगे, पुट करेंगे, तो यहाँ से अपने को मिल जाएगा अपना आंसर, यानी dx upon dy. समझ में आ रहा है कुछ? अगर नहीं समझ में आ रहा है ना तो एक बार क्वेश्चन कर लेते, एक क्वेश्चन करोगे अपने आप सब समझ में आ जाएगा कि करना क्या। लेकिन हाँ 3.1 तुम्हें प्रैक्टिस होनी चाहिए पहले, वरना नहीं समझ में आएगा। चलो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन दिया है यहाँ पर, सबसे पहले मैं क्या लिखूंगा, गिवन। याद करो 3.1, पहले जाओ 3.1 का पहले वीडियो देखो, वो सॉल्व करना, उसके बाद ही इस पे आना, तो बहुत आसान लगेगा कि ये सब क्या ही दे रखा है। चलो ठीक है, तो गिवन क्या दे रखा है, y is equals to twelve plus ten x plus twenty five x square. ये मुझे क्वेश्चन दे रखा है। हम लोग क्या करते थे, पहले गिवन लिखते थे, फिर डेरिवेटिव अप्लाई करने के लिए हम लोग क्या करते थे, differentiating with respect to x एक स्टेटमेंट लिखते थे। तो मैं पे लिखूंगा differentiating with respect to x. इतना समझ में आया? अच्छा, differentiating with respect to x कर रहा हूँ तो d upon d x लग जाएगा यहाँ पर y के साथ भी, और d upon d x लग जाएगा यहाँ पर इस पूरे क्वेश्चन के साथ भी, यानी twelve plus ten x plus twenty five x square. ये सब कुछ हम लोग 3.1 में देख चुके हैं कि ये सब कैसे सॉल्व किया जाता है। 3.1 एक बार रिफर कर लेना, क्योंकि अगर ये अभी यहाँ पे समझाने बैठूंगा तो 3.2 नहीं हो पाएगा। अच्छा ठीक है, ये हो गया। अच्छा, y का डेरिवेटिव तो मैंने बोला था कुछ नहीं होता, डायरेक्टली हम लोग dy upon D x लिख देते हैं, तो मैं लिख दूंगा dy upon में डी एक्स, क्योंकि कुछ नहीं, dy upon में डी एक्स वही चीज़ आएगी। इक्वल टू के उस साइड अगर मैं देखूँ तो इन सब का डेरिवेटिव निकालना है। यहाँ पर क्या लिखा है, ट्वेल्व। क्या लिखा है, ट्वेल्व। ट्वेल्व एक कॉन्स्टेंट है और उसके साथ कोई और है भी नहीं, अकेला है। हम लोग ने पढ़ा है कभी भी किसी कांस्टेंट का डेरिवेटिव अगर वो अकेला हो तो क्या होता है, ज़ीरो। क्या डेरिवेटिव होता है, ज़ीरो। तो इसका डेरिवेटिव ज़ीरो आ गया, प्लस टेन एक्स का डेरिवेटिव निकालना है। टेन एक्स का डेरिवेटिव कैसे निकालेंगे? सबसे पहली बात टेन जो है वो कांस्टेंट है पर एक्स के साथ है, पर किसके साथ है? एक्स के साथ। और मैंने तुम लोगों को क्या बोला था कि अगर कभी भी कोई कांस्टेंट किसी के साथ मल्टीप्लिकेशन में है तो उसका डेरिवेटिव नहीं लेते, तो टेन क्योंकि एक्स के साथ है तो टेन का डेरिवेटिव नहीं लेंगे, टेन को एज it is लिखेंगे। एक्स का डेरिवेटिव निकालेंगे। अच्छा एक्स का डेरिवेटिव इज वन, एक्स का डेरिवेटिव क्या है? वन प्लस यहाँ पर ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर के साथ है तो ट्वेंटी फाइव का डेरिवेटिव तो नहीं लेंगे, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव लिखेंगे। क्या आता है डेरिवेटिव? टू एक्स। क्या डेरिवेटिव आता है? Two x. अब तो तुम लोगों को इतना आना चाहिए Exercise 3.1 करने के बाद। एक्स स्क्वायर पे मैंने एक्स एन का फॉर्मूला लगाया, एक्स एन का फॉर्मूला क्या है? एन इंटू एक्स के पर में एन माइनस वन, तो वहाँ पर एक्स स्क्वायर दिया था तो एन नीचे आ जाता है, तो यहाँ पे टू नीचे आ गया, एक्स के बारे में टू माइनस वन हुआ, टू माइनस वन यानी क्या होता है? टू माइनस वन यानी वन होता है, वन लिखने की जरूरत नहीं, तो डायरेक्टली क्या लिखा? टू एक्स लिखा। इतना तो हम लोगों को अब समझ में आना चाहिए, हम लोग एक एक्सरसाइज पढ़ चुके हैं। उसके अगले लाइन में क्या लिखूंगा? देयरफॉर डी वाई अपॉन में d x is equals to zero का तो मतलब नहीं है, टेन वन ज़ा क्या होता है? टेन प्लस ट्वेंटी फाइव टू ज़ा कितना हो जाएगा? फिफ्टी, फिफ्टी एक्स। ये अपना आ गया d y upon d x. ये क्या आ गया? D y upon d x. अपने को आंसर तो मिल गया। अगर ये 3.1 होता तो हम लोग यहीं पे छोड़ देते, पर 3.2 में क्वेश्चन में ऊपर क्या दिया था? Demand with respect to price, और डिमांड को एक्स माना था, प्राइस को वाई माना था, यानी अपने को d x upon d y निकालना है। इसका उल्टा d y upon d x नहीं, d x upon d y निकालना है। तो मैंने बोला कौन सा रूल अप्लाई करेंगे आंसर निकालने के बाद? Inverse rule. कौन सा रूल? Inverse rule. तो मैं यहाँ पे लिखूंगा, क्या लिखेंगे हम लोग यहाँ पे? हम लोग यहाँ पे लिखेंगे बाय इनवर्स रूल। बाय कौन सा रूल? Inverse rule. अच्छा इनवर्स रूल क्या बोलता है अभी अपने को? इनवर्स रूल बोलता है हम लोगों को कि dx upon dy जो अपने को निकालना है उसका फॉर्मूला होगा वन अपॉन dy upon में dx, यही फॉर्मूला होगा। तो देयरफॉर dx upon में dy is equals to one upon d y upon d x की वैल्यू तो मैंने निकाली थी, यही था ना d y upon d x, कितना था? टेन प्लस फिफ्टी एक्स। तो यहाँ पे लिख दूँ ten plus fifty x and this is our final answer. यही अपना क्या है? फाइनल आंसर है। समझ में आया तुम लोग को हम लोग क्या कर रहे हैं? ध्यान से देखो यहाँ पर किया क्या हम लोगों ने, ध्यान से समझने की कोशिश करना। अपने को ये दिया हुआ था y is equals ऐसा कुछ दिया हुआ था, मैंने इसको पहले differentiating with respect to x किया, तो यहाँ पे भी डी अपॉन डी एक्स लिखा, यहाँ पे भी डी अपॉन डी एक्स, इसका कोई डेरिवेटिव नहीं, d y upon d x, इन सब का डेरिवेटिव ले लेके मैंने यहाँ पे लिखा, आंसर आ गया मेरा ये। अब ये जो आंसर आया तो चाहिए नहीं था, d y upon d x आया, मुझे उल्टा चाहिए d x upon d y. तो उल्टे के लिए कौन सा रूल लगाते हैं? Inverse rule. तो इनवर्स रूल क्या बोलता है कि अगर तुमको d x upon d y चाहिए तो उसके लिए formula one upon d y upon d x, और d y upon d x मैंने यहाँ पे निकाला तो उसको यहाँ पे पुट कर दिया और ये अपना आंसर आ गया। समझ में आया? आसान है एकदम। चलो ठीक है, let us move towards the second question. चलते हैं कौन से क्वेश्चन पे? सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं ना। सेकंड क्वेश्चन में क्या दे रखा है लिख लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन लिखा है यहाँ पे, मैं क्या लिखूंगा? गिवन। क्या लिखूंगा? गिवन। क्या गिवन दिया है? Y is equals to eighteen x, कितना x दिया है?
एटीन एक्स प्लस यहाँ पर क्या है लॉग और ब्रैकेट में अपने को क्या दे रखा है x minus four. Y is equals to eighteen x log और ब्रैकेट में क्या दे रखा है एक्स माइनस फोर। तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है अपना डेरिवेटिव निकालते हैं हम लोग, अप्लाई करते हैं ना डेरिवेटिव। तो मैं लिखूंगा differentiating with respect to x. क्या लिखा मैंने, differentiating with respect to x लिख दिया मैंने। अच्छा, तो यहाँ पर भी डी अपॉन डी एक्स लग जाएगा वाई के बाजू में, यहाँ पर भी डी अपॉन डी एक्स लग जाएगा पूरे क्वेश्चन के बाजू में, eighteen x plus log bracket में एक्स माइनस फोर, है ना। अच्छा, अब इसके आगे क्या होगा, इसके आगे अब डेरिवेटिव निकालेंगे कैसे, y का तो कोई डेरिवेटिव नहीं होता तो उसको डायरेक्टली लिखेंगे डी वाई अपॉन में डी एक्स। हम मैंने बताया था डायरेक्टली y को directly d y upon d x लिखते हैं हम लोग डेरिवेटिव में। But what we will be doing here, यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर एटीन एक्स की पहले बात करते हैं। एटीन एक्स में एटीन कॉन्स्टेंट है और कांस्टेंट किसके साथ है, एक्स के साथ है। मैंने बोला जब कांस्टेंट किसी के साथ होता है तो उस कांस्टेंट का कोई डेरिवेटिव नहीं लिया जाता, तो एटीन को तो एज इट इज़ लिखेंगे और ये जो एक्स है एक्स का डेरिवेटिव लेंगे तो एक्स का डेरिवेटिव क्या आता है one. Eighteen as it is लिखेंगे और एक्स का डेरिवेटिव इज वन, फिर बीच में क्या लिखा प्लस, तो मैंने लिखा प्लस। अब इसका डेरिवेटिव लेना, अब इसका डेरिवेटिव कैसे लेंगे, अरे ये तो कंपोजिट फंक्शन निकला सर। कौन सा फंक्शन है ये, कंपोजिट फंक्शन। कंपोजिट फंक्शन मतलब समझते हो, यहाँ पर याद है 3.1 में यही तो पढ़ रहे थे, यहाँ पर बाहर भी एक फंक्शन है लॉग, यहाँ पर अंदर भी एक फंक्शन दे रखा है, क्या दे रखा है एक्स माइनस फोर। और क्योंकि ये कंपोजिट फंक्शन है तो कंपोजिट फंक्शन में डेरिवेटिव दोनों लेना पड़ता है, बाहर वाले का भी और अंदर वाले का भी। तो हम लोग यहाँ पर ऐसा लिखेंगे, पहले किसका डेरिवेटिव लेते हैं, बाहर वाले का, तो बाहर वाला कौन है लॉग, लॉग का डेरिवेटिव क्या आता है one upon x, log x का वन अपॉन एक्स, तो यहाँ पे लॉग एक्स बाय फोर का क्या रहेगा one upon x minus four, खत्म। ये बाहर वाले का डेरिवेटिव हो गया। लेकिन हम लोग लिखते हैं into d upon d x, यानी कि डेरिवेटिव, किसका डेरिवेटिव बाकी रह गया एक्स माइनस फोर का, किसका डेरिवेटिव बाकी रह गया एक्स माइनस फोर, यानी कि अंदर वाले फंक्शन का डेरिवेटिव। मैंने यहाँ पर देखो एटीन एक्स में क्या था, एटीन कॉन्स्टेंट था, एज इट इज लिखा, एक्स का डेरिवेटिव वन। लेकिन यहाँ पर कौन सा रूल लगा, चेन रूल, बाहर वाले का डेरिवेटिव इंटू अंदर वाले का डेरिवेटिव। अब उसको पहले सॉल्व कर लेते हैं। चलो क्या होगा, ये d y upon d x ऐसे एज इट इज आ जाएगा, डी वाई अपॉन में d x as it is, यहाँ पर एटीन वन ज़ा एटीन ही होता है, plus one upon x minus four, ये डेरिवेटिव हो चुका है तो एज इट इज लिखेंगे, इंटू एक्स का डेरिवेटिव इज वन माइनस फोर का डेरिवेटिव इज जीरो। मुझे बताओ वन माइनस जीरो कितना होता है वन, और वन का कुछ मतलब है क्या, नहीं, इसको लिखते ही नहीं ना, पूरे का डेरिवेटिव वन आएगा, वन इंटू ओके वही हो जाएगा, तो मिला जुला के ये डेरिवेटिव है, अपना पूरा डेरिवेटिव निकल चुका है। एटीन एक्स का एटीन आया, इसका बाहर अंदर सब मिला जुला कर ये डेरिवेटिव निकल कर आया। अब देखो मुझे d y upon d x मिल चु-, मिल तो चुका है, तो मैं क्या करूँ, इन्वर्स रूल लगा दूँ क्या, नहीं, d y upon d x मेरे को दिख रहा है थोड़ा सा सिंप्लीफाई हो सकता है। क्या हो सकता है, थोड़ा सा सिंप्लीफाई। कैसे सिंप्लीफाई हो सकता है, हम लोग क्या कर सकते हैं, can we परफॉर्म क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ही है, हम यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर सकते कर सकते हैं ना, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं पहले। तो ये डी वाई अपॉन में d x is equals to, ये यहाँ पे आके क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो 18 पहले से है, उसके साथ मल्टीप्लाई क्या हो गया एक्स माइनस फोर, ये पूरा पूरा जाके इससे मल्टीप्लाई हो गया ना, तो पूरा मल्टीप्लाई हो गया। फिर आगे क्या है, प्लस वन है, और अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के बाद ये एक्स माइनस फोर पूरे ब्रैकेट में क्या हो जाएगा, नीचे आ जाएगा। तो देयरफॉर डी वाई अपॉन में d x is equals to eighteen, पहले एक्स से मल्टीप्लाई होगा, फिर एटीन किससे मल्टीप्लाई होगा, फोर से, दोनों से मल्टीप्लाई हो रहा है ना, दोनों से होगा, तो पहले एटीन इंटू एक्स कितना हो जाएगा, एटीन एक्स, फिर बीच में क्या है माइनस है, तो मैं भी क्या लिखूंगा माइनस, फिर एटीन फोर ज़ा, ए व्हाट इज एटीन फोर ज़ा बताओ जरा मुझे कितना होता है एटीन फोर ज़ा, नाइन एट ज़ा कितना होता है सेवेंटी टू, एटीन फोर ज़ा भी उतना ही होता है, कितना होता है सेवेंटी टू, कितना होता है सेवेंटी टू। आगे क्या है प्लस वन, तो उस प्लस वन को एज इट, एटीन को प्लस वन में मल्टीप्लाई मत करना, वो अलग है, एटीन बस इन दोनों में मल्टीप्लाई होगा, अपॉन में एक्स माइनस फोर, अपॉन में एक्स माइनस फोर। इतना समझ में आया तुम लोगों को? अच्छा, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, और कुछ हो रहा है क्या? हाँ हो रहा है ना, डी वाई अपॉन में d x is equals to eighteen x तो एज इट इज़ रहेगा, minus seventy two plus one, एक नंबर माइनस में एक नंबर प्लस में, जब एक नंबर माइनस होता है एक नंबर प्लस होता है, तो हम लोग सब्ट्रैक्शन परफॉर्म करते हैं, और साइन कौन से नंबर का लगाते हैं, बड़े नंबर का। तो यहाँ पर सब्ट्रैक्शन करेंगे तो सेवेंटी टू में से वन गया तो क्या बचेगा सेवेंटी वन, साइन किसका आएगा बड़े नंबर का, तो माइनस अपॉन में x minus four. This is our answer. ये अपना आंसर है, लेकिन ये किसका आंसर है, ये आंसर है उसका, क्या नाम है, d y upon d x. ये मुझे क्या मिला, d y upon d x. But what do we want, अपने को क्या चाहिए, अपने को चाहिए d x upon d y. तो एक बार ये आ गया तो उसके बाद हम लोग क्या लगाएंगे, इनवर्स रूल। उसके बाद हम लोग क्या लगाएंगे, इनवर्स रूल। तो मैं लिखूंगा बाय इनवर्स रूल। बाय कौन सा रूल, इनवर्स रूल। अब अपने को इनवर्स रूल क्या बताता है, इनवर्स रूल अपने को बताता है कि डी एक्स अपॉन में डी वाई अगर अपने को निकालना है तो उसका फॉर्मूला होगा one upon d y upon d x. तो अगर अपने को d x upon d y निकालना है तो क्या आ जाएगा, one upon d y upon d x की वैल्यू क्या है, पूरा दे रखा है, तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे पूरा eighteen x minus seventy one upon में एक्स माइनस फोर। अब देखो होता क्या मालूम है, तुमने पढ़ा हुआ है मैथमेटिक्स के अंदर ना, जो सबसे नीचे होता है वो किधर चला जाता है, सबसे ऊपर, तो एक्स माइनस फोर ऊपर चला जाएगा, तो अपने को मिलेगा डी एक्स अपॉन में d y, x minus four पूरा वन से मल्टीप्लाई होगा तो वही हो जाएगा एक्स माइनस फोर, और नीचे क्या है eighteen x minus seventy one. ये आ गया अपना फाइनल आंसर। समझ में आया? एक बार देखो वापस से क्या किया हम लोगों ने।
हम लोग ने क्वेश्चन लिखा, क्वेश्चन को लिखे differentiating with respect to x, यहाँ पे भी d upon d x, यहाँ पे भी d upon d x, इसका dy upon d x इतना आता है। एटीन एक्स का डेरिवेटिव कैसे, एटीन कांस्टेंट है, एक्स के साथ है, कांस्टेंट जब किसके साथ है उसका डेरिवेटिव नहीं लेते, एटीन को एज it is लिखा, एक्स का डेरिवेटिव इज वन, इतना आप लोगों को पता है। यहाँ पर देखो कंपोजिट फंक्शन है, बाहर भी अंदर भी है, तो बाहर वाले का डेरिवेटिव इंटू अंदर वाले का डेरिवेटिव, चैन रूल, कौन सा रूल, चैन रूल। तो लॉग का derivative one upon x minus four into अंदर वाले का डेरिवेटिव, इसका पूरा डेरिवेटिव कितना आ रहा था वन, तो अपने को लिखने की जरूरत ही नहीं है, तो मिला जुला कर ये आया। अब मैंने सोचा अरे इसको तो हम लोग सिंप्लीफाई कर सकते हैं, तो सिंप्लीफाई कैसे किए, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई किया, यहाँ पे जाके मल्टीप्लाई हुआ, ऐसा आया, फिर उसको मैंने प्लस माइनस करके अपना ये d y upon d x निकल गया। अब हम लोगों को d x upon d y चाहिए था, d y upon d x नहीं चाहिए था, तो हम लोगों ने कौन सा रूल लगाया, इनवर्स रूल, और बाय इनवर्स रूल हमने फॉर्मूला लगाया, इसमें पूरी वैल्यू पुट की। अब हम लोगों को पता है जो डिनोमिनेटर में सबसे नीचे रहता है वो किधर चला जाता है, सबसे ऊपर, तो वो चीज़ ऊपर चली गई, अपना आंसर ही आ गया। अगर मैं लॉजिक भी लगाऊँ तो ये d y upon d x है, डी वाई के सामने ये है, डी एक्स के सामने एक्स माइनस फोर है, तो d x upon d y जब आएगा, सीधी सी बात है, यहाँ पर डी एक्स के सामने एक्स माइनस फोर है, डी एक्स के सामने x minus four, d y के सामने ये है तो डी वाई के सामने वही रहेगा। समझ में आया? उल्टा कर दिए इसको, उल्टा, ये d y upon d x, d x upon d y, ये भी उल्टा हो गया, पर अपने को इतना लिख के बताना ज़रूरी है इनवर्स रूल, ताकि अपने को फुल मार्क्स मिले। समझ में आया? And with this question number two भी क्या हो गया, खत्म हो गया। Let us move towards the third question. चलते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन की तरफ। Now what is given in question number three, चलो यहाँ पर लिख लेते हैं, लिख लेते हैं थर्ड गिवन, क्या लिखेंगे, गिवन, क्या दिया है given, y is equals to twenty five x, same पहले वाले के क्वेश्चन, ये जो इससे पिछले वाला किया सेकंड वाला सेम वैसा ही कुछ दिख रहा है, वन प्लस एक्स स्क्वायर। चलो ठीक है, पहले अपना था क्या कलम, differentiating with respect to x, derivative apply कर दिया मैंने। यहाँ पर भी y के साथ क्या लग जाएगा, d upon d x, किसके साथ लग गया, y के साथ। यहाँ पर भी पूरे क्वेश्चन के साथ क्या लग जाएगा, d upon d x, पूरे क्वेश्चन के साथ, पूरा क्वेश्चन यानी twenty five x plus log bracket में वन प्लस एक्स स्क्वायर, खत्म, लग गया यहाँ पे। अच्छा अब इसके आगे क्या करेंगे हम लोग, y का derivative is d y upon d x, तो y का डेरिवेटिव मैंने लिख दिया d y upon d x, खत्म। यहाँ पर क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव एक्स का डेरिवेटिव सेम अभी पिछले क्वेश्चन में किए थे, ट्वेंटी फाइव कॉन्स्टेंट है पर एक्स के साथ है तो उसका डेरिवेटिव नहीं लेते हैं, और एक्स का डेरिवेटिव कितना आता है, वन। समझ में आया? प्लस ये तो कंपोजिट फंक्शन हो गया, सेम एकदम सेकंड वाले की तरह कंपोजिट फंक्शन है जिसमें से ये जो लॉग है बाहर वाला फंक्शन है और वो बाकी की जो चीज़ें बच रही है अंदर ब्रैकेट में वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये अंदर वाला फंक्शन है। तो डेरिवेटिव पहले किसका लेंगे, बाहर वाले फंक्शन का डेरिवेटिव लेते हैं ना, चैन रूल। तो बाहर कौन है, लॉग, लॉग का डेरिवेटिव क्या आता है, वन अपॉन एक्स, तो वन अपॉन में पूरा ब्रैकेट आ जाएगा, पिछले वाले क्वेश्चन में ही किए थे जस्ट, इनटू फिर लिखेंगे d upon d x, d upon d x यानी डेरिवेटिव, अब किसका डेरिवेटिव, अंदर वाले फंक्शन का, यानी वन प्लस एक्स स्क्वायर का, खत्म। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी वाई अपॉन में d x is equals to twenty five one ज़ा ट्वेंटी फाइव होता है, है ना, प्लस यहाँ पर क्या होगा, one upon one plus x square तो एज इट इज़ रहेगा, one upon one plus x square तो एज इट इज़ रहेगा, इन टू इसका डेरिवेटिव लेते हैं, वन का डेरिवेटिव वन एक कांस्टेंट है और अकेला है, कोई भी कांस्टेंट अगर अकेला हो तो उसका डेरिवेटिव इज जीरो, तो वन का डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, zero plus x square, x square का डेरिवेटिव हम लोगों को पता है, एक्स के पावर में एन का फॉर्मूला लगेगा, तो एक्स के पावर में एन का फॉर्मूला क्या होता है, एन इंटू एक्स के पावर में एन माइनस वन, एन नीचे आता है पावर में कम होता है तो टू नीचे आ जाएगा, पावर में कम यानी कि एक्स के पावर में वन, जिसको सिर्फ एक्स से लिखेंगे हम लोग, इतना अपने को आता है। आगे बढ़ते हैं। अच्छा अब क्या होगा, ये तो एज इट इज रहेगा, d y upon d x, d y upon d x as it is is equals to twenty five भी as it is plus one upon x, one plus x square भी एज इट इज इन टू, यहाँ पर क्या हो जाएगा, जीरो प्लस टू एक्स कितना होता है, टू एक्स होता है, जीरो हटा देंगे। अच्छा ये वन और टू एक्स मल्टीप्लाई होगा तो आंसर कितना आएगा, टू एक्स ही आएगा ना, तो उतना लिखने की जगह डायरेक्टली इधर लिख दे तो टू एक्स, देखो zero plus two x two x आया, टू एक्स वन से मल्टीप्लाई हुआ टू एक्स आ गया। यहाँ पर अपने को d y upon d x का आंसर मिल गया, d y upon d x का आंसर मिल गया, लेकिन अपने को थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन करना भी तो बनता है ना, यहाँ पर भी तो क्रॉस मल्टीप्लाई हो सकता है, सेम जैसा सेकंड वाले क्वेश्चन में कर रहे थे, यहाँ पर भी तो क्रॉस मल्टीप्लाई हो सकता है ना। तो लेट अस थोड़ा सा सिंप्लीफाई दिस सोल्यूशन, यानी कि डी वाई अपॉन में d x is equals to, इसको यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो ये पूरा ब्रैकेट जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा ट्वेंटी फाइव से, तो ट्वेंटी फाइव पूरा मल्टीप्लाई आ रहा है ब्रैकेट में वन प्लस एक्स स्क्वायर से, और यहाँ पर बचा क्या, प्लस टू एक्स अपॉन में तो ये पूरे में आ जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर, खत्म। तब होगा क्या, डी वाई अपॉन में d x is equals to twenty five, इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा ना, वन से भी मल्टीप्लाई होगा फिर एक्स स्क्वायर से भी, उससे नहीं वो अलग है, इन दोनों से, तो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा is twenty five plus twenty five into x square क्या हो जाएगा, twenty five x square, twenty five one ज़ा ट्वेंटी फाइव और twenty five into x square is twenty five x square, खत्म। तो प्लस और यहाँ पे बच क्या गया टू एक्स, क्या बचा टू एक्स, पूरे के अपॉन में क्या लिखा हुआ है वन प्लस एक्स स्क्वायर, इतना समझ में आया। अच्छा अब इसके बाद होगा क्या, आंसर अपना आ चुका है, अपने को बस इनवर्स रूल लगाना है। कौन सा रूल लगाना है, इनवर्स रूल। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा बाय इनवर्स रूल, अपने को x d x upon d y चाहिए ना, तो बाय इनवर्स रूल। अच्छा इनवर्स रूल क्या बोलता है, d x upon d y is equals to one upon d y upon में डी एक्स, इतना पता चला अपने को। उसके आगे क्या करेंगे, ये d x upon d y as it is रहेगा, ये एज इट इज़ रहेगा, यहाँ पर आएगा वन अपॉन में d y upon d x, मतलब ये पूरा आ जाएगा। अब मुझे पता है जब मैं पूरा यहाँ पे लिखूंगा तो वन प्लस एक्स स्क्वायर सबसे नीचे आएगा और नीचे वाला ऊपर चला जाता है, तो कहना ही राइट डायरेक्टली कि वन प्लस एक्स स्क्वायर ऊपर जाएगा तो वन प्लस एक्स स्क्वायर को ऊपर लिख देते हैं और जो बाकी बचा यानी इसको क्या कर देते हैं, नीचे लिख देते हैं, यानी twenty five plus twenty five x square plus two x. We have done in the previous question, second वाले में हम लोग यही कर रहे थे। मैंने क्या किया, d y upon d x की वैल्यू पूरी थी तो इसको नीचे लिखेंगे तो वन प्लस एक्स स्क्वायर ऊपर जाएगा, तो डायरेक्टली इसको ऊपर लिख के इसको नीचे लिख देते हैं और इसी के साथ अपना d x upon d y भी क्या हो गया, मिल गया। और ये क्वेश्चन नंबर थर्ड यहाँ पर क्या हुआ, ख़त्म। And with this we are done with question number one. अब क्वेश्चन नंबर टू को we will be continuing in the next lecture, अगले वीडियो में करेंगे। अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.